बहुत बहुत स्वागत है दर्शकों। देश में सिर्फ एक प्रदेश है महाराष्ट्र, जिसकी विधानसभा का एक सत्र प्रदेश की उपराजधानी में होता है। हमारे पीछे है महाराष्ट्र की उपराजधानी नागपुर का विधान भवन, जहां इन दिनों विधानसभा का शीत सत्र जारी है। दर्शकों, सदन चाहे राज्य विधानसभा का हो, परिषद का हो या संसद का हो, विपक्ष चाहता है कि वो सरकार को घेरे और सत्ता पक्ष इस कोशिश में रहता है कि किसी तरह सत्र की ये जो औपचारिकता है, ये जो औपचारिक सत्र है, कि निपट जाए। सत्ताधारी बड़े-बड़े नेता या मंत्री सड़कों पर रैलियों में, सभाओं में चाहे जितना झूठ बोल लें, चाहे जितना लोगों को भड़का ले, अफवाह फैला ले, लेकिन जब बात सदन के अंदर सवालों के जवाब देने की हो तो नानी याद आ जाती है, क्योंकि यहाँ हवा हवाई नहीं बल्कि तथ्यों, आंकड़ों पर आधारित जवाब देना होता है। और यही कारण है कि विपक्ष को सवाल नहीं पूछने दिया जाता और सत्ता पक्ष जवाबदेही से बचता रहता है। सदन में सवाल पूछने पर माइक बंद करने के विपक्षी आरोप के बीच सत्ता पक्ष के ही एक सांसद ने ऐसा सवाल कर दिया जो सरकार के बड़े-बड़े नेताओं, मंत्रियों के लिए मुसीबत बन गया है। उनके लिए दिक्कत यह है कि सदन में रैलियों वाला वो हवा हवाई जवाब भी नहीं दे सकते, पर सच्चाई बताई तो रैलियों में बोले गए झूठ का पर्दाफाश भी हो जाएगा। और ऐसा ही हुआ। हुआ यूं कि राज्यसभा में बीजेपी के सांसद कार्तिकेय शर्मा ने ये पूछ लिया कि क्या भारत सरकार के प्राचीन इतिहास के वैज्ञानिक आकलन या मूल्यांकन की कोई कोशिश की जा रही है या नहीं। सवाल दरअसल राम सेतु के संबंध में था। अब राम सेतु तो आप सभी जानते हैं। अब सवाल पूछते समय शर्मा जी को यह अंदाजा नहीं था कि इसका जवाब उनकी ही पार्टी को कटघरे में ला खड़ा करेगा। अब जब सवाल हुआ तो जवाब देना भी एथेंटिक जवाब तो देना ही पड़ेगा। इसमें मंत्री जी की तारीफ होनी चाहिए कि जितेंद्र सिंह ने संसद को गुमराह करने के बजाय बिल्कुल सही और सटीक जवाब दे दिया। मोदी सरकार के इस मंत्री ने संसद में राम सेतु का कोई वजूद होने से ही इनकार कर दिया। जितेंद्र सिंह प्रधानमंत्री कार्यालय में राज्य मंत्री होने के अलावा परमाणु ऊर्जा विभाग तथा अंतरिक्ष विभाग के राज्य मंत्री भी हैं। अब चूंकि सवाल विज्ञान की रिसर्च से जुड़ा हुआ था, इसलिए उन्होंने अंतरिक्ष विभाग के राज्य मंत्री होने के नाते उसका उचित जवाब देने में कोई परहेज नहीं की, क्योंकि वो जानते हैं कि ये प्यूमिक चट्टानों की एक दीवार है जो प्राकृतिक रूप से ज्वालामुखी से निकले लावे के ठंडा होने के कारण बनती।
और ये पत्थर पानी में तैर सकता है, चाहे इस पर भगवान का नाम लिखा हो या न लिखा हो, ये तैर सकता है। अक्सर आपने देखा होगा कि इस प्रकार के पत्थर के टुकड़े जो हैं वो बाथरूम में भी इस्तेमाल होते हैं। कई बार त्वचा को इससे रगड़ कर उसे चिकना बनाया जाता है। अब पढ़े लिखे वैज्ञानिक सोच वाले बच्चे तो ये बात समझते हैं, जानते हैं, लेकिन जाहिलों को इसके तैरने के बारे में जो झूठी कहानियां बताकर बेवकूफ़ बनाते आ रहे हैं, उनकी भावनाओं का शोषण किया जाता रहा है। अब संसद में वैज्ञानिक दृष्टिकोण से जवाब देकर मंत्री जी ने उन अंधभक्तों के लिए मुसीबत खड़ी कर दी है। समस्या ये है कि बीजेपी और हिंदुत्व के समर्थक इस पर अपनी भावना आहत करके सड़कों पर हंगामा भी नहीं कर सकते, क्योंकि इन विषयों पर जितनी ज़्यादा बातें होंगी उतनी ज़्यादा परतें भी खुलेंगी और सच बाहर आएगा। अब बुद्ध मूर्तियों की लीजिए, बुद्ध मूर्तियों को ढेर सारे रंग बिरंगे कपड़ों, आभूषणों, गहनों से ढककर उनको देवी देवता तो बनाकर बरसों से पैसे कमाए जा रहे हैं, लेकिन अगर संसद में किसी दिन किसी ने इसके बारे में सवाल खड़ा कर लिया या पूछ लिया तो तमाम पाखंड की आस्था मुसीबत में पड़ जाएगी। अब आपको याद होगा पिछले दिनों, कुछ दिन पहले की बात है कि आरटीआई यानी कि सूचना के अधिकार में सरकारी विभाग से ये पूछ लिया गया था कि आपने सरकारी छुट्टी घोषित करके कृष्ण जन्माष्टमी तो मना ली, अब कृपया ये भी बता दीजिए कि उनके जन्म का क्या प्रमाण है, जन्म प्रमाण पत्र हो तो दिखा दीजिए। बस फिर क्या था, एनआरसी में सबसे निवासी होने का कारण मा-, कागज मांगने वाले चकरा गए और जवाब नहीं है, इसलिए सवाल उठाने वालों को रोका जाता है, क्योंकि तार्किक जवाब है नहीं। अब आप समझ सकते हैं कि तमाम संसदों में या बाहर जहां पर भी सवाल खड़ा करने का जहां पर भी मौका है या जहां भी संभावनाएं हैं, उन तमाम जगहों को क्यों खरीदा जा रहा है, क्यों प्रताड़ित किया जा रहा है सवाल उठाने वाले को, या फिर संसद के जो सत्र हैं वो सीमित क्यों होते चले जा रहे हैं। यही वजह है कि सवाल खड़े न हो और जवाब देने से मुसीबत खड़ी न हो, क्योंकि अगर जवाब एथेंटिक जगह पर संसद में या इन जगहों पर जवाब देने की बात आएगी तो तार्किक जवाब ही देना पड़ेगा। वहाँ पर हवा हवाई बात या फिर जो आस्था का जो मामला होता है या जो भावनाओं का दोहन होता है वो संभव नहीं हो सकता। तो यही कारण है कि इन तमाम जगहों पर सवाल करने वालों को रोका जा रहा है। अब आपका इस पर क्या राय है, आपकी राय बताएं और आपका जो मत है वो भी हमें ज़रूर बताएं। कमेंट बॉक्स में आप ये बात कह सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।